Welcome to zero Se Genius Tak। इस वीडियो के टेस्ट में पूछे जाएंगे specially police exam question paper जैसा जीके जीएस के 20 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो को भी टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा टेस्ट भी होगा, नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, गुप्त शासकों ने इनमें से किसका निर्माण करवाया था? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। गुप्त शासकों ने इनमें से किसका निर्माण करवाया था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अजंता की गुफाएं के। क्वेश्चन नंबर टू, किस क्षेत्र में बेहतर योगदान के लिए कलिंग पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। सवाल था, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विज्ञान के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से किस फील्ड में भूकंप का अध्ययन किया जाता है? आप विकल्प को ध्यान से देखिए, आंसर समझ आ जाएगा। इनमें से किस फील्ड में भूकंप का अध्ययन किया जाता है? आंसर होगा option number D, seismology. Question number four, पराश्रय तरंगों की सहायता से कौन सा जीव रात में सुरक्षित भ्रमण करता है? पराश्रय तरंगों की सहायता से कौन सा जीव रात में सुरक्षित भ्रमण करता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चमगादड़। क्वेश्चन नंबर फाइव, बास्केटबॉल के प्रत्येक पक्ष में प्लेयर्स की संख्या कितनी होती है? बास्केटबॉल के प्रत्येक पक्ष में प्लेयर्स की संख्या कितनी होती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पांच। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वायुमंडल में नाइट्रोजन की परसेंटेज कितना होता है? वायुमंडल में नाइट्रोजन की परसेंटेज कितना होता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लगभग 78%। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, Kailash Satyarthi. Right answer हो जाएगा option number C Kailash Satyarthi. Question number eight, विश्व की पहली बच्चों के लिए लाइब्रेरी कहाँ शुरू की गई है? वीवीआई सवाल है, आपसे हमेशा एग्जाम में आते रहेगा। विश्व की पहली बच्चों के लिए लाइब्रेरी कहाँ शुरू की गई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर नाइन, सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। सेल की पहली महिला अध्यक्ष, सही आंसर हो जाएगा option number D Soma Mandal. Question number ten, ISRO के नए अध्यक्ष कौन हैं? इसरो के नए अध्यक्ष कौन हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के सिवन। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, निम्न में से जनसंख्या के मामले में भारत का कौन सा पड़ोसी देश सबसे छोटा है? ध्यान से देखिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, आंसर मिल जाएगा। निम्न में से जनसंख्या के मामले में भारत का कौन सा पड़ोसी देश सबसे छोटा है? आंसर हो जाएगा option number D Maldives. Question number बारह, पाकिस्तान के किस शहर को मुगलों का बगीचा या बगीचों का शहर कहा जाता है? पाकिस्तान के किस शहर को मुगलों का बगीचे या बगीचों का शहर कहा जाता है? आंसर ऑप्शन नंबर सी है। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी लाहौर शहर को मुगलों का बगीचा या बगीचों का शहर कहा जाता है। भारत और भूटान के बीच की सीमा कितने भारतीय राज्यों से लगती है, टच होती है, स्पर्श करती है? भारत और भूटान के बीच की सीमा रेखा कितने भारतीय राज्यों से लगती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चार भारतीय राज्यों से अटैच है भूटान की सीमा। आगे सवाल है, जापान की मुद्रा कौन सी है? जापान की मुद्रा कौन सी है? आंसर होगा option number D yen. Question number पंद्रह, निम्न में से कौन सा फ्रांस और भारत के बीच संयुक्त सेना अभ्यास है? भारत और फ्रांस के बीच संयुक्त सेना अभ्यास का नाम क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शक्ति। शक्ति। फ्रांस और भारत के बीच संयुक्त सेना अभ्यास का नाम है शक्ति। क्वेश्चन नंबर सोलह, गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? आंसर है option number A, Rigveda. Question number सत्रह, ब्राही लिपि को किसने स्पष्ट किया? ब्राही लिपि को किसने स्पष्ट किया? आंसर हो जाएगा option number A, James Prinsep ने। इन्होंने सबसे पहले अशोक के शिलालेखों का अध्ययन किया था, जेम्स प्रिंसेप। क्वेश्चन नंबर अठारह, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उनतीस अगस्त को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बाबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध किससे लड़ा था? बाबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में किससे लड़ा था? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इब्राहिम लोदी से लड़ा था। किससे लड़ा था? इब्राहिम लोदी से लड़ा था और इब्राहिम लोदी हार गया था। इसी युद्ध के साथ भारत में मुगल वंश का नींव पड़ा। ओके, आगे सवाल है, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? ये सवाल पिछले 20 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, हाइड्रोजन को। आपके लिए एक सवाल है, 1919 ईस्वी के जल सॉरी 1919 ईस्वी के जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए। मिलता है फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।